नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, इस चीज़ से नज़र होगी इतनी तेज़ कि एक किलोमीटर तक आपको साफ-साफ दिखाई देने लगेगा। यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। जैसा कि आप जानते हैं, आँखें शरीर का सबसे कमज़ोर हिस्सा हैं, जिसकी देखभाल बेहद ज़रूरी है। आज की जनरेशन कंप्यूटर और मोबाइल का इस्तेमाल कुछ ज़्यादा ही करने लगी है। ऑफिस में ज़्यादा कंप्यूटर पर काम करने की वजह से आँखों में जलन सी होने लग जाती है और आँखों को बिल्कुल भी आराम नहीं देते हैं, जिससे आँखों से जुड़ी बीमारियाँ भी उत्पन्न हो रही हैं। तो इसीलिए आइए आज हम सभी जानते हैं कि आँखों को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं और स्वस्थ रख सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी जो आपको औषधियाँ चाहिए उनको नोट कर लीजिए। एक चम्मच मुलेठी का पाउडर, एक चम्मच शहद और आधा चम्मच देसी घी, इन तीनों को मिला करके एक गिलास गर्म दूध के साथ सुबह शाम लगातार तीन महीने तक लेने से नेत्र की रोशनी बहुत ही बढ़ जाती है, यानी कि अच्छी हो जाती है। एक चम्मच त्रिफला का चूर्ण, एक चम्मच शहद और दो चम्मच गाय के घी को आपस में मिला करके हर रोज़ रात को सोने से पहले चाट लें। इससे आँखों के रोग दूर हो जाते हैं, आँखों की रोशनी बढ़ती है और शारीरिक कमजोरी भी दूर होती है। ध्यान रहे कि घी और शहद बराबर मात्रा में न हो, क्योंकि ये जहर का काम करने लगता है अगर समान मात्रा में हो जाता है तो। घी और शहद का कभी भी कॉम्बिनेशन जो है वो बराबर मात्रा में नहीं होना चाहिए। सूखे आंवले को रात में पानी में अच्छी तरह से धो करके भिगो दें, फिर दिन में तीन बार इसे रुई से आंखों में डालें और आंवले का ज़्यादा किसी न किसी रूप में अपने खाने में या पीने में अवश्य ही प्रयोग करें। जी हाँ, आंवले का ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रयोग करना है अपने खाने में या पीने में। आप जूस पी सकें, जूस पिएं, या फिर आप खा सकें, चाहे मुरब्बा बना के खा सकें, अचार बना के खा सकें, उसको खाने में शामिल करें। तीन महीने के अंदर ही आपका चश्मा उतर जाएगा। ये बेहद ही कारगर औषधि है आँखों के लिए। जी हाँ दोस्तों, इसके साथ साथ ही जब भी आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे काम कर रहे हों तो हर आधे घंटे के बाद दो मिनट के लिए आँखों को बंद कीजिए और उस पर हाथ रखिए। थोड़ी देर के लिए एक से दो मिनट हाथ को आँखों पर लगे रहने दीजिए या फिर पानी के छींटे मारा कीजिए, यानी कि अपनी कंप्यूटर स्क्रीन से हट करके थोड़ी दूर हो जाया कीजिए, टहल लिया कीजिए हर आधे घंटे बाद, ताकि आपकी आंखें स्वस्थ रह सकें। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।